मिसाइल हमले का बदला लेने के लिए इसरेल ने इरान के परमाणो ठिकानू और तेल के कुएं को जलाने का वार प्लान बनाया है ब्रिटेन के जंगी जेट भी इसरेल के साथ युद्ध में उतर गए है सूपर पावर अमारका ने युद्ध में हर तरह से साथ देने का ऐलान कर दिया है अमारका के इस ऐलान से इरान से जादा तुर्की में खलबली मच गई है इसराइल ने नसर अल्ला कुमारा तो युद्ध में इरान आया इरान ने इसराइल को देल आया तो वार जोन में अमेरिका आया अमेरिका के युद्ध में आते ही क्या पुतिन ने खाड़ी में दी दस तक आर पार का युद्ध है ये अब किसी के रूखे ना रूखेगा हर खेमे में अलान हो चुका है इसराइल और इस्लामिक फाइटर की लड़ाई महा युद्द में बदल गई है बीशन हमले शुरू हो चुके है हाइपरसॉनिक मिसाइल फट रही है जैसे लेबनान दहल रहा है वैसे ही इसराइल में कोहराम मचा है इरान के हमले के बाद इस युद्द में अमेरिका ने भी दमदार एंटरी कर ली है तुर्की भी इसराइल के खिलाफ मोर्चा खोल चुका है मतलब ये कि महा युद्द में अब महाशक्तियों के हत्यारों की टक्कर शुरू होगी इसराइल को 181 फत्य मिसाइल हमले से दहलाने के बाद एरान ने जो ऐलान किया है उसने पूरी दुनिया को खत्रे में डाल दिया है इरान के सुप्रीम लीडर अली खामनेई ने अमेरिका को सीधी चुनाती देते हुए खाड़ी मुलकों से फॉरन रफ़ा दफ़ा होने का फर्मान सुनाया है इसराइल पर हमले का जश्न जिस तरहां से इरान समर्तित लड़ा के मना रहे हैं उच से सुपर पावर अमेरिका बॉखलाया हुआ है एरान ले इसराइल पर मिसाल स्ट्राइक को सिर्फ ट्रेलर कहकर आगे की तबाही से अलर्ट भी कर दिया है तहरान के सीक्रेट लोकेशन से खामने के मेसे जाने भर की देर थी की कैई मुलकों में हाई लेवल मिटिक शुरू हो गई प्रेजिडेंट जो बाइडन ने वाइट हाउस के रूजवेल्ट रूम से हाई लेवल मीटिंग बुलाकर इसराइल को फुल सपोर्ट का अलान किया है प्रेजिडेंट बाइडन ने इसराइल पर हुए हमले की कीमत तहरान से वसूनले की धमकी देने के साथ खाड़ी के सभी यूएस बेस पर हाई इलर्ट कर दिया है इसराइल के साथ मिलकर अमेरिका खाड़ी में नए वार प्लान पर जल्द आक्शन ले सकता है अमेरिका के ओपन एलान के बाद भी इरान में जश्क का दोर जारी है इरान की सड़कों पर बैनर कोस्टर में युद्ध के लिए रेडी होने की धमकी दी जा रही है माइने ये कि अब इरान अपने सभी हिसाब चुकाने के मूड में है लेकिन सूपर पावर से इरान कितने दिन युद्ध कर पाएगा अमेरिका के हत्यारू की काट इरान कहां से लाएगा क्या इरान अरब देशों के दम से अमेरिका इसराइल से युद्ध जीतने का भ्रम तो नहीं पाल रहा इरान के दुस्साहस की असल डीटेल जानने से पहले अरब वर्ल्ड से आया ये मैसिज भी सुन लीजिये मैसिज है साओधी अरब का, मैसिज है इरान के लिए जिसमें साफ कहा गया है कि साओधी अरब खाड़ी में वार टेंशन को बढ़ने नहीं देना चाहता साओधी अरब का मैसेज इरान के लिए अलारम है जबकि ताकतफ़ टुर्की भी अमेरिका के वर्जोन में आने से देल गया है तुर्की के प्रेजिडेंट अरब को डर सता रहा है कि एरान के बाद उनका ही नमबर है तुर्की की मीडिया की रिपोर्ट के मुताबिक अर्दुआन ने अंकारा में अपने भाशन में ये डर बयां किया अर्दुआन ने नेतन याहू को डारेक धमकी देकर तुर्की को टार्गेट बनाने से पहले सौ बार सोचने के लिए कहा है इस्राइली दूर दूर्दूमाली इस्लाम दुन्यासी आइनी शेकिले वतन सावनमसंदा मुतलका लुबनान हलकी वे हुकूमेटिनिन यनंदे ओलमाली बिस तुर्किये वे तुर्क मिल्यती ओलाराक बुज जोर गुनलरिंदे तुर्की डरा हुआ है सौधी अरब शान्ती का पैगाम दे रहा है फिर एरान युद्द की ललकार किसके दम से बर रहा है वार जोन में तहलका मचाने की शुरुआन इसराइल कैसे करता है ये बेरूत की बरबादी बताती है इरान की विसाइल स्ट्राइक का जवाब इसराइल भ्यानक पलटबार करेगा इसमें किसी को शक नहीं तो क्या इरान रूस और चीन के बैकप से अमेरिका से भढ़ने जा रहा है इरान ने ओपरेशन टू प्रॉमिस टू का जोकिम किसके कहने पर मोल लिया है पश्चिमी मीडिया रिपोर्ट्स में इसको लेकर जो दावा किया जा रहा है वो बेहट डराबना है रूस ने पश्चिमेशिया के युद्ध संकट का ठीक रा अमेरिका पर फोड़ दिया है प्रेजिडेंट पुतिन ने बाइडन को जम कर कोसा है रूस के विदेश मंत्राले की प्रवक्ता मारिया जखरोवा ने ट्रेलिक्राम पोस्ट में दावा किया पश्चिमेशिया में बाइडन पूरी तरहा विफल रहे है पूनी संगर्ष बढ़ता जा रहा है ये वाइट हाउस के समच से बाहर है अमेरिका सिर्फ बयान से संकाटों को हलक करने में लगा है जो उसके बसका नहीं इसराइल के हमले के बाद लिबनान को राहत पैकेज भेज कर रूस ने अपना स्टैंड क्लियर कर दिया है खाड़ युद में फिलहाल रूस इरान खेमे में है चीन पहले ही इरान को सेटेलाइट डील करके मदद पहुचा रहा है लेकिन वार्जोन में ये दोनों देश इरान के साथ उतरेंगे इसकी कोई गारंटी नहीं है खासकर चीन उदर अमेरिका तैकर चुका है कि अब की बार इरान का पक्का इलाज करेगा इरान को गुटनों पर लाने में अमेरिका और इसराइल को ज्यादा जोर भी नहीं लगाना पड़ेगा अमेरिका इसराइल को हर तरहां से मदद पहुचाता है हमास पर बरस रहे मिसाइल हों इस बुल्ला के एड़े पर फट रहे रॉकेट हों या फिर हूती विद्रोयों को दहला रहे जंगी जेड ये सबी हतियार मेड इन अमेरिका है इसराइल सूपर पावर के दम पर सभी दुश्मनों से अकेले लड़ रहा है ऐसे में इरान ने अगर इसराइल में भुश कर हमले की हिमाकत दिखाई तो अमेरिका को इरान को सबक सिखाने में वक्त नहीं लगेगा अमेरिका के सौ सैनने अट डे खाड़ी के देशों में है जहां करीब 40,000 जवान तैनात है बहरीन में मौझूद इसा एर बेस को अमेरिकी वायुसेना संचालित करती है बहरीन में अमेरिका का बड़ा मिलिटरी बेस भी मौझूद है बहरीन में नेवल फोसिस सेंट्रल कमांड और अमेरिकी नौसेना के पांचवे बेड़े का मुख्याले भी है इसके अलावा भी अमेरिका के वेड, उमान, इराक, जोर्डन, फिलिपीन्स, कतर, सौधी अरब, सेशल्स, सीरिया, थाइलेंड और सैयुक तरब अमिरात में सेंट्ने अड़े मौझूद है अमेरिका के जंगी बेड़े चलते फिरते परमाणू बोदाम है यूएस नेवी के एरक्राफ्ट कैरियर ऐसे न्यूक्लियर हतियारों से लेस रहते हैं जो किसी भी देश को पल भर में परमाणू धमाके का एसास करा सकते हैं अमेरिका के आटमी हमले का जवाब देने की ताकत फिलहाल इरान के पास नहीं है चीन जैसे मौका परस दोस्ट से एरान को एटमी हतियार हासिल करने के एसरत कभी पूरी नहीं हो सकती बचे पुतिन तो वो इस युद के गेम चेंजर सावित हो सकते हैं जिने दुनिया मोस्ट पाउफुल लीडर कहती है युक्रेन की तबाही पुतिन के प्रचंड क्रोध का जिन्दा समूत है पुतिन का एरान के साथ युद में आने से एटमी पावर का भी पढ़ला एरान के हक में चला जाएगा लेकिन ये युद तब पूरी दुनिया पर भारी पड़ेगा बज़े है एटमी धमाके अमेरिका के आटम पम का धमाका इस धर्ती ने एक बार जिला है परमाणूत रासिती से बचने का कोई भी रास्ता इंसानों के पास फिलहाल तो नहीं है बड़ी कबर इस वक्त आपको बता दें इस बुल्ला के खलाब ग्राउंड ऑपरेशन में इसरेल ने पहले ही दिन आट सैनिकों को फो दिया है इसरेल के आट सैनिक मारे गए है इनमें एक अफसर भी है जबकि इसरेल का इदावा है कि उसने इस बुल्ला के तीस लड़ा के मार गिरा है हलाकि हेजबुल्ला के आटाक में इसरेल के तीन मार्कावा टैंक भी तबाह हो गये हैं यानि लेबनेन इसरेल बॉर्डर पर जबरदस्त युद्ध शुरू हो गया है इरान और हिजबुल्ला के खिलाफ क्या इस्रेल ये युद्ध जीतेगा या फिर हारेगा इन सवालों ने नितिनियाहू को तब परिशान कर दिया है और इस वक्त इस्रेल के एक लाग सैनिक लेबनेंट बॉर्डर पर खड़े हैं और पहले ही हमले में हिजबुल्ला ने बड़ा जटका दे दिया है इतनी मिसाइल एक साथ गिरेंगी तो क्या होगा? इरान के एक हमले ने एक अक्तूबर को पूरी दुनिया को बदल कर रख दिया है इतनी मिसाइल से एक साथ बचाएगा कौन? इतने बड़े हमले के बाद इसराइल के सामने सबसे बड़ा सवाल ये मिसाइल नहीं बलकि नेतन याहू के सामने इससे भी बड़ा चैलेंज खड़ा हो चुका है दक्षिन लिबनान में शुरू हुआ इसराइल का ग्राउंड ओपरेशन शुरू होने के साथ ही फस चुका है इस भुल्ला ने बॉर्डर पार करने वाली इसराइल की कमांडो यूनिट पर बड़ा हमला किया और उसको खदेड दिया मीडिया में ऐसा दावा किया जा रहा है कि इसराइल का ग्राउंड ओपरेशन पहले दिन फेल हो गया है इसमें कोई शक नहीं कि लिबनान इसराइल बॉर्डर पर बड़ी ललाई शुरू हो चुकी है इस भुल्ला को जड़ से खत्म करने वाला उपरेशन इसराइल ने लाँच किया इसका वीडियो भी भीजा लेकिन जब इरान एक अक्तूबर को इसराइल के मिलिटरी बेस पर बिजाइल दाग रहा था तब लिबनान इसराइल बॉर्डर पर एक बहुत ही खतरनाक ऑपरेशन जारी था इस बुल्ला का दावा है कि उसने इसराइली कमांडो को ओदेसा और कफार किला के इलाके में बड़ी टक कर दी है उसके कैई कमांडो मारे गए हैं, कैई घायल हुए हैं, पॉइंट ब्लांक रेंज से भी हमले का दावा किया गया है एक तरफ नेतन याहू का लेबनान के खलाब ग्राउंड ऑपरेशन है तो दूसरी तरफ इरान की तरफ से इसराइल पर मिसाइल अटैक इसराइल इस वक्त बहुत ज्यादा प्रेशर में है, इसराइल को तहरान को भी जवाब देना है और लेबनान में भी ऑपरेशन करना है नेतन याहू इस वक्त कई मोर्चों पर घिर चुके हैं, इस खबर से बाइडन बहुत ज़्यादा बेचैन है और आगे इस यूद का अंजाम क्या होगा इसे लेकर मोस्कों में बैठे वलादमीर पुतिन भी टेंशन में है इस वक्त दुनिया में चार पावर सेंटर तयार हो चुके हैं, जो इस युद का फैसला करेंगे वाशिंटन डीसी में वाइट हाउस, क्या अमेरिका इसराइल की मदद के लिए डायरेक्ट इस यूद में कूदेगा इसराइल की राजधानी तेलवीव में क्या फैसला होने वाला है तीसरा शहर इरान की राजधानी तेहरान, जहां सुप्रीम लीडर अलिकामनेई का वार रूम बड़े फैसले ले सकता है और चौता शहर है रूस की कैपिटल मॉस्को जहां से अब सिर्फ यूकरेन नहीं बल्कि इरान इसराइल के मोर्चे को भी मेसेज पहुचाया जा सकता है इस वक्त पूरा बश्यमेशिया महायुद के जलते हुए तवे पर बैठा हुआ है नीचे आख सुलग रही है बं मिसाइलों और ड्रोन के हमलों से इस बार ऐसी तबाही की गारंटी दी जा रही है कि तलवीव से लेकर तहरान तक देह्शत पहली हुई है एरान के हमले के बाद अफगेन इसराइल के पाले में और नेतन याहू लगातार मीटिंग करके पूछ रहे हैं कि इरान को कैसे जवाब दिया जाए इस बुल्ला को कैसे खत्म किया जाए इन इस पाणिया जाए इसके बाद पहली एक्तूबर को ही इरान ने इसराइल पर हमला कर दिया सवाल है कि क्या इसी महीने अमेरिका और रूस भी इस युद्ध में पूदेंगे और महा युद्ध शुरू हो जाएगा इस वक्त इरान और इसराइल दो कैम्पों में बटे हुए हैं इसे महाशक्तियों की टक्कर कहा जा सकता है एक तरफ अमेरिका है तो दूसरी तरफ रूस है और यही दुनिया का सबसे बड़ा खौफ भी है क्योंकि अमेरिका इसराइल के साथ है और रूस इरान के साथ ये चारों ताकत ऐसी है कि इनकी टककर वर्ल्ड वार की वज़े बन सकती है अमेरिका ने इसराइल को गोले बारूर की सप्लाई पिछले कुछ महीनों में तेज किये बंगर बस्टर से लेकर हर तरहां का बम इसराइल को सप्लाई किया गया है लेकिन एक अक्तूबर की रात को इरान के मिसाइल अटाक ने साबित कर दिया कि इसराइल चाहे जिसकी मदद ले, जिससे हत्यार ले, कोई भी उसकी ढाल बने इरान नसरल्ला से लेकर हानिया सब का बदला, अकेले अपने दम पड़ ले सकता है अब सब कुछ नेतन्याहू के वार रूम पर निर्भर करता है, वो क्या फैसले लेंगे क्या इसराइल कुछ बड़ा करने की सोच रहा है, क्योंकि इसराइल के सामने चुनौती सिर्फ इरान नहीं, बलकि चार मैदान है, जहां युद्ध आक्टिव मोड में चल रहा है पहला फ्रंट गजा है, जहां इसराइल हमास से लड़ रहा है, दूसरा फ्रंट लेबनान है, जहां इसराइल हिजबुल्ला से लड़ रहा है, तीसरा फ्रंट यमन है, जहां इसराइल हूती के एड़ों पर बंबारी कर चुका है अब चौता फरंट इराक बन सकता है क्योंकि इराक में इरान के समर्तनवाला मिलिशिया गुड हशदल शाबी भी आक्टिव हो गया है जब इरान के मिसाइल इसराइल पर गिर रही थी तब यमन में भी होती अपनी कुद्स वाइब मिसाइल इसराइल पर फायर कर रहे थे इसराइल इसराइल इसराइले इसराइले इसराइल इसराइले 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 इसराइल पर दो नहीं जाता कि गाज़ा के अलावा इसराइल किसी दूसरे फ्रंट पर लड़ने के लिए मजबूर हो जाए I think it's certainly not very realistic because that was the claim in 2006 with the other war on Hezbollah in the south of Lebanon and it took almost a month to get you know ceasefire and end of the aggression on both sides so I think it's going to take a long time particularly that ground invasion will involve elements of Hezbollah who are very well trained in guerrilla warfare 2006 में Hezbollah इतना मजबूत नहीं था लेकिन उसने अपने दम पर इसराइल को ceasefire के लिए मजबूर कर दिया था यही वज़ा है कि इसराइल अमेरिका से इस बार भी पूरा backup चाहता है नेतनियाहू लिबनान में घुसकर Hezbollah को कोने कोने से खत्म करना चाहते हैं इसे आप नेतनियाहू का operation all out भी कह सकते हैं लेकिन इससे पहले ही इरान ने कर दी इसराइल पर surgical missile strike सवाल ये भी है कि क्या इसराइल हेजबूला के खिलाफ युद को इतनी आसानी से जीच सकता है जबकि इससे पहले वो दो बार फेल हो चुका है एरान के missile attack के बाद अब इसराइल की मदद के लिए अमेरिका काफी दबाओ में है वो इसराइल के आसपास अड़ो पर forge और fighter jet की तैनाती बढ़ा रहा है इस वक्त पूरे पश्चिमेशिया में अमेरिका के 40,000 सैनिक पहले से ही तैनात है इराक से लेकर सौधी अरब और कतर से लेकर कुवेत तक अमेरिका के कैई सैन नेटे हैं यहाँ पर उसके सैक्डो फाइटर जेट भी तैनात है लेकिन हिस्बुल्ला और इसराइल की लडाई बॉर्डर पर हो रही है और वहाँ इसराइल को काम्याबी के लिए कुछ नया सोचना होगा क्योंकि अब हमला चारों तरफ से हो रहा है और इसराइल के पास अमेरिका की गारेंटी सबसे वड़ी ताकत बची है